हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं income tax return ITR 3 file करना। आप income tax return ITR 3 आप ऑनलाइन फाइल कर सकते हैं, या फिर दूसरा तरीका ये होता है कि आप JSON file के थ्रू भी इसको फाइल कर सकते हैं। जैसा कि अभी incometax की जो न्यू वेबसाइट है वो अच्छे से रेस्पॉन्ड नहीं कर रही है, उस पर जो सर्वर में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है, तो ये बेटर है कि आप इसको यूटिलिटी के थ्रू फाइल करें। ये डेस्कटॉप यूटिलिटी है, काफ़ी ईजी है, इसको आप डाउनलोड कर लीजिए। सेम जो इसका प्रीव्यू है वो सेम वैसे ही है जैसे कि आप पोर्टल पर ऑनलाइन फाइल कर रहे हो। बस इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, एक JSON file आपको डाउनलोड करनी है। अपनी प्रीफिल्ड डाटा का एक ऑप्शन आएगा जब आप लॉगिन कर लेते हैं पोर्टल से, उसके बाद सारी एक्टिविटी आप जो है इस यूटिलिटी के थ्रू कर सकते हैं, क्योंकि ये भी एक ऑनलाइन यूटिलिटी है। तो हम इसमें आज सीखेंगे ITR 3 file करना। बाकी सारे फील्ड्स मैं आपको साथ के साथ ही बताऊंगा। सबसे पहले आपको यूटिलिटी रन कर लेनी है, उस पर कंटिन्यू करते हुए इसको जो असेसमेंट ईयर है वो 21-22 रहेगा। और ये जो यूटिलिटी है, लेटेस्ट यूटिलिटी है, सेवनटीन ऑफ अगस्त को आई है ये। ITR 1 से लेकर 4 तक सभी के लिए यही आपको यूज करनी है। सबसे पहले आपको फाइल रिटर्न पर क्लिक करना है। ये देख लीजिए, यहाँ पे कनेक्शन थोड़ा आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, क्योंकि इसके लिए जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये यूटिलिटी है, इसमें सारे फंक्शन एनेबल किए गए हैं। और अभी ये नई यूटिलिटी आई है तो इसमें थोड़ी सी अभी भी एरर्स आ रही हैं, क्या डाटा में जो प्रॉब्लम है सर्विंग के कारण, वो आप देखेंगे कि उसमें थोड़ा डिले होता है। तो आपको क्या करना है कि आपको इंपोर्ट कर लेनी है प्रीफिल्ड डाटा, या फिर आप डायरेक्ट यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करेंगे तो आप इसको कंटिन्यू करेंगे, यहाँ पर अपना पैन नंबर और एसएमएस सेलेक्ट करेंगे और पासवर्ड डाल के आप यहाँ से भी डायरेक्ट इंपोर्ट कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास पहले से इंपोर्टेड फाइल है तो भी आप कर सकते हैं। तीनों तरीके से आप यहाँ पर कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इससे पहले अगर आपने ITR file करने के लिए ड्राफ्ट सेव किया था तो वो भी आप यहाँ पर इंपोर्ट कर सकते हैं। चलिए हम इस वाले ऑप्शन से कर लेते हैं। आप यहाँ से अटैच करेंगे JSON file. JSON file attach करने के बाद सक्सेसफुली इंपोर्टेड हो जाएगी। प्रोसीड करना है, सिंपली फाइल रिटर्न पे क्लिक करना है। जनरली ये सारे ऑप्शंस हैं, बिल्कुल ईजी हैं। हम ITR 3 कब फाइल करते हैं इसके बारे में आपको बता देता हूँ। आपके बिजनेस इनकम है तो मेनली जो ITR 3 use होती है वो इंडिविजुअल और HUF के लिए यूज की जाती है। जब आपका बिजनेस से रिलेटेड कोई भी इनकम होती है तो बिजनेस से रिलेटेड इनकम आपके नॉर्मल बिजनेस से भी हो सकती है या फिर आपके स्पेकुलेशन बिजनेस से भी हो सकते हैं। जैसे अगर आप share trading करते हैं वो भी, और जो नॉर्मल बिजनेस एक्टिविटीज़ हैं उनके लिए भी ITR 3 आपको फाइल करनी है। अब ITR 3 में भी क्या होता है कि इसके साथ साथ इसमें काफ़ी सारे फील्ड्स अलग से भी एनेबल किए गए हैं कि आप बिजनेस तो करते ही करते हैं, उसके अलावा आपके जो अदर हेड्स ऑफ इनकम है, जैसे कि आई सैलरी की इनकम हो गई, Income from Other Sources हो गई, या फिर आपने Capital Gain अर्न किया है, या फिर आपको हाउस प्रॉपर्टी से इनकम आती है, उन सभी के लिए यहाँ पर अवेलेबिलिटी है। इंडिविजुअल एच और अदर्स जो भी एसएससी होते हैं उनके लिए यहाँ पर यूज की जाती है ये वाली उसके अलावा अगर आप फर्म है तो I T R five आएगी, कंपनी I T R six आएगी। उसके अलावा जो इंस्टीट्यूशनल होते हैं जिनको T G twelve double A की डिडक्शन मिली होती है उनके लिए I T R seven. तो हम यहाँ पर बेसिकली हम जो आज फाइल करना सीख रहे हैं I T R three को, वो एक इंडिविजुअल एस एस सी के लिए सीख रहे हैं। तो आपको इंडिविजुअल सेलेक्ट करते हुए कंटिन्यू कर लेना है। फिर उसके बाद आता है I T R three. Basically I T R three के रिगार्डिंग जो ये वीडियो होगी ये थोड़ा बड़ी होगी, तो आपको वीडियो को पूरा एंड तक देखना है ताकि आपको अच्छे से समझ आए। कोई डाउट होगा तो आप कंफर्म कर लीजिएगा। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको नोट करा देता हूँ कि जो मैं आपको लाइव डिटेल शेयर करता हूँ वो कॉन्फिडेंशियल डाटा है। तो यहाँ पर हम एक्चुअल में फाइल जो है लास्ट प्रोसेस तक वेरीफाई नहीं करा सकते हैं, क्योंकि जिस भी एसएससी की है उसके काफ़ी सारी डिटेल्स इनको जो कि कॉन्फिडेंशियल होती हैं, उसके बाद ही डाटा फीड होने के बाद ही उसको वेरीफाई करके सबमिट करना होता है। अगर आप किसी प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं कि वो डाटा सबमिट कर रहे हैं तो वो गलत है, ऐसी गलत प्रैक्टिस आप फॉलो ना करें। आप अगर अपने डाटा पे भी काम कर रहे हैं, किसी दूसरे डाटा पे भी काम कर रहे हैं, तो कॉन्फिडेंशियलिटी को मेंटेन रखें। आप वीडियो को पहले आराम से देख लें, फिर उसके बाद ही प्रोसेस करें। अगर आपकी टैक्सेबल वैल्यू जो है वो स्पेसिफाइड लिमिट से एक्सीड चली जाती है तो आपको पहला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। और ये सेवन प्रोवाइजो जो है इसके अगेंस्ट में अगर आप फाइल कर रहे हैं सेक्शन 139(1 के, इन तीनों में से कोई भी ऑप्शन के कारण आपको रिटर्न फाइल करनी पड़ रही है, तीनों की वजह से करनी पड़ रही है, किसी दो की वजह से, तो आपको ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। कोई अदर रीजन है तो आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। ये जो सेवन प्रोवाइजो है सेक्शन 139 सबसेक्शन 1 का, इसके लिए मैंने वीडियोज ऑलरेडी प्रोवाइड किए हैं, आप जाकर मेरे चैनल पर चेक कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं एक नॉर्मल एसएससी की तरह की हमारी टैक्सेबल इनकम है और मैक्सिमम एग्जेम्पशन लिमिट से जो है वो क्रॉस कर रही है, तो हम ये रिटर्न फाइल कर रहे हैं। आपको यहाँ पर भी क्लियर कर देता हूँ कि जो बेसिक मैक्सिमम जो लिमिट होती है वो ढाई लाख रुपए की होती है। तो ढाई लाख से लेकर पाँच लाख के बीच में जो आपको टैक्स पे नहीं करना पड़ता है वो आपको स्पेशल रिलीफ मिलती है टी सेवन ए की। तो आप ये गलती ना करें कि आपकी जो टैक्सेबल लिमिट है वो फाइव लाख है। फाइव लाख नहीं है, आपकी जो टैक्सेबल लिमिट है वो टू पॉइंट फाइव लाख ही है। कंटिन्यू करना है सिंपल, आपके सामने सारे जो फील्ड्स होंगे वो एनेबल हो जाएंगे। इसमें अब आपको शेड्यूल दिए रखेंगे अलग अलग, जनरल शेड्यूल है, income, business, depreciation, deduction, tax, others, इस तरह से सारे शेड्यूल दिए गए हैं और पार्ट ए ऑटोमेटिकली सेलेक्ट आ रहा है। तो हम इसको कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के लिए आपको ध्यान रखना है कि जनरल पे भी अगर आप चाहें तो जनरल इन्फॉर्मेशन भी साथ के साथ ही आप यहाँ से कंटिन्यू करते हुए मॉडिफाई कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पर है कि आपने थर्टी शेड्यूल जो है वो सेलेक्ट किए हैं। अब आप जो है इसमें से सबसे पहले सेलेक्ट करिए कि आप जो है सेक्शन वन फिफ्टीन बी एस सी का आप जो है न्यू टैक्स रिजाइम ऑप्ट करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं। तो मैं आपके लिए अभी जो ये I T R हम फाइल करेंगे, हम ये ओल्ड टैक्स रिजाइम के अकॉर्डिंग देखेंगे। अगर आप न्यू टैक्स रिजाइम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं तो फिर आपको एक फॉर्म अलग से फाइल करना होगा। उस फॉर्म को फाइल करने के बाद ही आप जो है ये न्यू टैक्स रिजाइम में एंटर कर पाएंगे। तो उसके लिए अलग से मैंने वीडियो प्रोवाइड किया, आप जाकर चेक कर सकते हैं। तो अभी हम इसको सिंपली करते हुए हम इसको नो कर देते हैं कि हम जो है नए टैक्स रिजाइम में नहीं जा रहे हैं, एक सौ पंद्रह बी एस सी हम सेलेक्ट नहीं कर रहे हैं, हम नॉर्मल प्रोविजन के थ्रू जाना चाहते हैं। दूसरा ये पूछ रहा है कि आपकी जो सैलरी की जो एग्जाम्पशन है, क्या आप सैलरी से कोई जो है सेक्शन टेन की कोई एग्जाम्पशन क्लेम कर रहे हैं क्या? तो हमारा जो पार्ट है आज का वो है बिजनेस इनकम, तो हम इनको भी नो कर देते हैं कि हम किसी भी तरह के एग्जाम्पशन क्लेम नहीं कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि आपकी जो डिटेल्स हैं ये एडिट नहीं हो सकती है, आप बैक जाकर इनको एडिट भी कर सकते हैं। डोनेशन की इन्फॉर्मेशन कंफर्म कर रहे हैं कि आपने किसी तरह से कोई डोनेशन दिया है तो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। किसी भी तरह से आपने अलग अलग सेक्शन के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर प्रोवाइड किए जाते हैं, जो यहाँ पर सेक्शन का नंबर यहाँ पर नोट नहीं किया गया है, यहाँ पर जनरल अदर डोनेशन दिया गया है और यहाँ पर साइंटिफिक रिसर्च और रूरल डेवलपमेंट के लिए जो डिडक्शन दिया जाता है स्पेशल उसके लिए एटी डबल ई जी उसके लिए कि अगर आप जो है डिडक्शन एटी डबल जी में क्लेम कर रहे हैं रेंट के रिगार्डिंग, एट्टी सी का यहाँ पर आया कि आप कोई क्लेम कर रहे हैं कि यस नो के अकॉर्डिंग आप इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। ये बेसिक जो है डिडक्शंस के रिगार्डिंग है कि आप डिडक्शन किस तरह से क्लेम करें, इसकी वीडियो भी मैंने ऑलरेडी प्रोवाइड की है, तो हम इसको अभी नो कर देते हैं कि हम किसी तरह से कोई डिडक्शन यहाँ पर क्लेम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि इससे क्या होगा कि ये फील्ड्स अभी यहाँ पर एनेबल नहीं रहेंगे और हम जो भी अपना डाटा है वो हम इजीली यहाँ पर फीड कर पाएंगे। अब नेक्स्ट में आ रहा है कि आ, क्या आप अपनी रिटर्न फाइल करना चाहते हैं सेक्शन 44 एडी के अंदर जो प्रिजम्पटिव टैक्सेशन होता है। अगर मैं इसको यस कर देता हूँ तो फिर ये सेम जो व्यू आएगा वो आएगा I T R four जैसा कि आप जो है I T R four के थ्रू भी प्रिजम्पटिव इनकम में फाइल कर सकते हैं। इसी तरह 44 एडी ये बिजनेस पर्सन के लिए होता है और ये प्रोफेशनल के लिए। इसके प्रोविजन अलग हैं कि एक स्पेसिफाइड लिमिट के अंदर अगर आपकी टर्नओवर है तभी आप इसको फाइल कर सकते हैं। तो मैं भी बेसिकली इसको नो कर देता हूँ क्योंकि हम जो I T R file करने जा रहे हैं उसका पर्पज यही है कि हम I T R three को जो बिजनेस इनकम से रिलेटेड है उसको ब्रॉडली डिस्कस करें यहाँ पर। इसके अलावा 44 ही यहाँ पर जो गुड्स एंड कैरेज के मतलब जब आपके ट्रक्स होते हैं और आप गुड्स एंड कैरेज का बिजनेस करते हैं उसके लिए सेक्शन है 44 ए उसके लिए यहाँ पर है, और 35 एडी तो हम इसको भी नो कर देते हैं कि हम इन वाले प्रोविजंस के अंदर में अपने रिटर्न नहीं भर रहे हैं। अब हमने यहाँ पे कंटिन्यू किया, आपके सामने जो है I T R three के जो मेन जिसकी वजह से हम I T R three file करते हैं वो सारे फील्ड्स आपके सामने एनेबल हो गए हैं। अब देख सकते हैं आप वन बाई वन मैं सारे फील्ड्स आपके सामने डिस्कस करूंगा। वीडियो थोड़ा बड़ा रहेगा तो आपको वीडियो अगर समझना है तो आपको पूरी वीडियो ही देखनी होगी, पॉज कर करके या रिपीट कर करके या आप देख सकते हैं। इसमें मेरी स्पीड ज़्यादा नहीं रहेगी, बाकी आप स्पीड को भी मैनेज कर सकते हैं यूट्यूब से, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने जो I T R three को सेलेक्ट किया है यहाँ पर मैं डिस्कस करने वाला हूँ। यहाँ पर मेरा जो मेन क्राइटेरिया रहेगा वो आज की वीडियो में रहेगा कि हम I T R three में बिजनेस इनकम को किस तरह से दिखाएं, क्योंकि मैंने इससे पहले आपको I T R one file करना सिखाया, I T R two, I T R four, मैंने तीनों में वीडियो प्रोवाइड किए हैं। उसमें बेसिकली मैंने दिखा दिया है कि जो हेड्स होते हैं इनकम के, सैलरी के साथ other income, house property income, salary के साथ आपकी जो Capital Gain की इनकम आती है वो वाली इनकम, और हाउस प्रॉपर्टी इनकम, उसके लिए आप I T R two use करते हैं।
और अगर आपका बिजनेस है तो, और आपका केवल बिजनेस है और आपकी जो सिंगल हाउस प्रॉपर्टी से इनकम आती है, आपकी सैलरी भी है, अदर सोर्स की इनकम भी है, तो उसके लिए आप सिंपल I T R four भी यूज़ कर सकते हैं। पर जो I T R three है उसमें काफ़ी ब्रॉड फील्ड्स दिए गए हैं। ये जो I T R है ये आप फाइल करेंगे, आपके proper books of accounts maintain होने की रिक्वायरमेंट आती है। उसके लिए प्रोविजंस है, स्पेसिफाइड है कि आप एक स्पेशल टर्नओवर या नेट प्रॉफिट से अबव अगर आपकी दोनों चीज़ों में से कोई भी चीज़ एक्सीड कर जाती है किसी पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में, तो उस केस में आपको बुक्स मेंटेन करने होते हैं, क्योंकि I T R three भरने के लिए हमें प्रॉपर बुक्स ऑफ अकाउंट की नीड होती है। अगर आप proper books of account maintain नहीं करते हैं तो भी आप इसको फीड कर सकते हैं, इसमें कोई ऐसी रेस्ट्रिक्शन नहीं है, पर फिर आपके पास नोटिस आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो I T R सबसे पहले पार्ट ए में जनरल इन्फॉर्मेशन होती है। जनरल इन्फॉर्मेशन में क्या आएगा, आपके जो बेसिकली जो डिटेल्स हैं, नाम, आपके जो मोबाइल नंबर है, ईमेल आईडी है, ये सारी चीज़ें आप वेरीफाई कर लीजिएगा, कॉन्टैक्ट आएगा। फाइलिंग सेक्शन आप देख लीजिए, section one thirteen, one thirty nine sub section one में हम फाइल कर रहे हैं। ड्यू डेट से पहले हम टाइमली फाइल कर रहे हैं, तो ये सेक्शन सेलेक्ट करना है। ऑडिट की इन्फॉर्मेशन आपको देनी है कि जो आपका बिजनेस है क्या वो टैक्स ऑडिट के लिए लायबल है, तो उसके लिए भी ऑलरेडी वीडियो जो आप जाकर चेक करेंगे तो आपको मिल जाएगा। मैं अभी यहाँ पर जो I T R three file करने जा रहा हूँ उसमें मैं एज्यूम कर लेता हूँ कि मुझे बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करने की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि मेरी लिमिट स्पेसिफाइड लिमिट से वो चली गई है और मेरी जो इनकम है मैं इनमें से किसी में भी डिक्लेयर नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि ये प्रिजम्पटिव के सेक्शंस हैं। तो अगर मैं प्रिजम्पटिव में जा रहा हूँ तो फिर मैं I T R four भी फाइल कर सकता हूँ, तो मैं इसको नो कर देता हूँ। और मैं यहाँ पर ये भी अभी एक चीज़ और यहाँ पर कंफर्म कर रहे हैं, whether during the year total sales turnover gross receipt exceeds one crore but does not exceed ten crore rupees. तो ये जो टैक्स ऑडिट की लिमिट है उसके लिए यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि आपकी जो लिमिट है वो बिजनेस से वो एक्सीड करती है बट वन करोड़ से तो अबव जा रही है बट दस करोड़ से कम है, क्योंकि आपने पाँच परसेंट कैश वाले एक्सपेंस के लिए आता है कि एक्सपेंस से इनकम आपकी पाँच परसेंट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तो आपके लिए लिमिट जो है टेन करोड़ होती है। सिंपल मैं आपको मीनिंग समझा देता हूँ। तो हम यहाँ पर जो है नो कर देते हैं कि हमारी जो इनकम है वो आ, मतलब एक्सीड्स नहीं करती है वन करोड़ से अबव, क्योंकि हम यहाँ पर बेसिकली सीखने वाले I T R three, तो हमारा टैक्स ऑडिट वाला पार्ट इसमें कवर नहीं है कि टैक्स ऑडिट कैसे फाइल करें I T R three को भरते हुए, वो एक अलग प्रोविजन है, तो उसके लिए हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। अभी हम यहाँ पर एज्यूम कर लेते हैं हमारी टैक्स ऑडिट का केस नहीं है, और हमारा जो इंटरनेशनल टैक्सेशन के लिए नाइन्टी टू सेक्शन यूज होता है उसमें भी हमारी ऑडिट नहीं है। अब यहाँ पर आता है if liable to furnish other audit report mention, इसके बाद डेट के लिए कंफर्म कर रहा है तो हम यहाँ पर नो कर देते हैं दोनों चीज़ों को। डाटा को सेव कर लीजिए। बैंक की डिटेल्स है, बैंक की डिटेल्स आपको कंफर्म करनी है, जितने बैंक अकाउंट है आपके उसमें आधार कार्ड नंबर और पैन कार्ड नंबर जहाँ पर भी आपने लिंक कराया है तो मैं सजेस्ट करूँगा आप उसको सेलेक्ट करें और कम से कम एक बैंक अकाउंट को आप जो है नॉमिनेशन के लिए मतलब रिफंड के लिए नॉमिनेशन करेंगे कि आपका जो रिफंड अगर बनता है तो इसमें वो क्रेडिट होगा। तो ये हमारी बेसिक इन्फॉर्मेशन थी, इसको कंफर्म कर लीजिए, आप अपने अकॉर्डिंग सेव कर लीजिएगा। रेजिडेंशियल स्टेटस है, मैं रेजिडेंट यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, हम रेजिडेंट एज्यूम कर रहे हैं और वन एटी टू डेज वाला क्राइटेरिया सेलेक्ट करते हुए नेक्स्ट पॉइंट पर जा रहे हैं। अब यहाँ पर आ रहा है कि क्या आप जो है वन फिफ्टीन एच की जो है बेनिफिट क्लेम करना चाहते हैं, हम इसको भी नो नो सेलेक्ट करते हुए आगे बढ़ेंगे क्योंकि हम यहाँ पर एज्यूम कर रहे हैं कि हमारी एक बिजनेस एंटिटी है, बिजनेस एंटिटी है, हम I T R four file कर रहे हैं, हमारे proper books of account maintain है, हमारे ऊपर ऑडिट भी लाइबल नहीं है और हम simply I T R four file कर रहे हैं अपने बिजनेस इनकम के लिए या फिर मेरी जो शेयर मार्केट से होने वाली इनकम होती है Share trading वाली उसके लिए। तो उन दोनों केस में ये अप्लाइड नहीं होते हैं, तो आप इसको नो कर दीजिए। बट एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, स्टॉक मार्केट के केस में जो लिमिट आपकी वो टेन करोड़ तक ही अप्लाइड हो जाती है क्योंकि वहाँ पर जो आपके कैश में कोई एक्सपेंस नहीं होते हैं, उसके लिए वो प्रोविजन जहाँ पे मैंने नो किया है वहाँ पर आपको यस करना है। वो चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि आपने ऑडिट आपके ऊपर अप्लाइड नहीं हो रही है और आप जो है सिंपली जा रहे हैं। तो दस करोड़ से कम वाले एसएससी के लिए ये वाली आईटीआर काम करेगी और जो मैं आज बताने जा रहा हूँ वो भी आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। रिप्रेजेंटेटिव एसएससी के थ्रू नो कर रहे हैं हम यहाँ पर, सिंपली हम ये एज्यूम कर रहे हैं कि हमारी डायरेक्टरशिप भी नहीं है किसी फर्म में, पर अगर आप डायरेक्टर हैं किसी कंपनी में तो आपको उसकी डिटेल्स यहाँ पर देनी होगी। फर्म के लिए भी हम मान लेते हैं यहाँ पर अभी हम किसी फर्म में पार्टनर नहीं है, क्योंकि अगर पार्टनर है तो आपको यहाँ पर कम नाम, पैन नंबर, ई टी सी टी सारी डिटेल्स देनी होगी। Details of unlisted equity share, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है Share trading वालों के लिए कि आपने जो है यहाँ पर कोई अनलिस्टेड, ध्यान से सुनिएगा, लिस्टेड की बात नहीं हो रही है, अनलिस्टेड ये कोई प्राइवेट कंपनी है, पब्लिक कंपनी ऐसी है जो कि स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड नहीं है और उसके आपने शेयर्स होल्ड करे हुए हैं, इक्विटी शेयर्स की केवल बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो आपको ये सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर इसकी डाटा फीड करना होगा। जैसे मैं यस कर देता हूँ तो उसके लिए एक प्रॉपर शेड्यूल दिया गया, उसमें डाटा आपको फीड करना होगा और वहाँ पर शेयर्स के नंबर, डिटेल्स कब आपको मिले हैं, कब आपने उसको कब तक होल्ड किया है, क्या किस रेट पर आपने लिया, वो सारी डिटेल्स देनी होगी। तो मैं इसको भी नो करके एज्यूम कर लेता हूँ कि हमारी ऐसी कोई डिटेल्स नहीं है। तो मैंने ये सेव कर दिया डाटा बेसिक डिटेल्स में। मेरी जो जनरल इन्फॉर्मेशन है वो फीड हो गई है अच्छे से, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब नेक्स्ट आता है नेचर ऑफ बिजनेस। तो नेचर ऑफ बिजनेस आपको सेलेक्ट कर लेना है अपने अकॉर्डिंग, यहाँ से ऐड डिटेल्स पे जाना है और यहाँ पे काफ़ी सारे जो है कोड्स दिए गए हैं सर्विसेज के भी और गुड्स के भी, तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको सेलेक्ट कर लीजिए। ट्रेड नेम यहाँ पर डाल दीजिए, जो भी आपने ट्रेड नेम रखा है, कोई डिस्क्रिप्शन आप देना चाहते हैं तो आप सेलेक्ट कर लीजिए, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट इसको अगर आप फीड नहीं करेंगे तो आप नेक्स्ट स्टेप पर नहीं जा पाएंगे, तो ध्यान रखिएगा आपको एक एक स्टेप जो है फीड करते हुए जाना है।
आप केवल एक ITR3 file करना अगर सीख जाते हैं तो फिर आप जो है बाकी सारे आईटीआर आराम से फाइल कर सकते हैं। अभी आता है पार्ट ए, बैलेंस शीट्स। तो आपको जो है बैलेंस शीट यहाँ पर फाइल करनी है। एक चीज़ और आती है कि हम ITR3, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि अगर मेरे बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करने की मेरे ऊपर लिमिट अप्लाइड नहीं होती है तब भी मैं ITR3 file कर सकता हूँ। बट ये कोई अननेसेसरी चीज़ है कि अब मेरे पास, मेरे ऊपर जो है वो एप्लीकेबल ही नहीं है लिमिट, और फिर भी मैं बिना बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करे ITR3 file करूँ। इससे बेटर है कि मैं अगर मेरी जो इनकम होती है वो टैक्सेबल लिमिट से क्रॉस करती ही नहीं है तो फिर मैं ITR4 भी फाइल कर सकता हूँ बिजनेस इनकम के लिए। तो क्योंकि प्रिजम्पटिव बेसिस पे आप जो है उसमें 6% और 8% का क्राइटेरिया होता है, वहाँ से भी फाइल कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप इस तरह से बिजनेस एक्टिविटी कर रहे हैं कि आपकी टर्नओवर है वो टर्नओवर इतनी मिनिमम है और आपका जो प्रॉफिट है वो भी इतना कम है, तो फिर आपको आ, मुझे समझ नहीं आता कि फिर इस आईटीआर को फाइल करने की रिक्वायरमेंट नहीं आती है। पर फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, फिर आपको नो बुक्स ऑफ अकाउंट के सेलेक्ट करते हुए केवल 4 फील्ड यहाँ पर देने हैं आपके डेटर्स, क्रेडिटर्स, स्टॉक और कैश बैलेंस। अगर आप ध्यान से सुनिए, अगर आप जो है बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करने के जो प्रोविजन है सेक्शन 44 डबल ए उसमें कवर नहीं होते हैं, तो केवल आप 4 फील्ड यहाँ पर फीड करेंगे, 4 चीज़ें आपके पास। अब अगर आप कोई भी बिजनेस करते हैं तो आपको ये तो पता ही रहता है कि आपको किसको किसको कितने पैसे लेने हैं, किससे कितने पैसे देने हैं, और आपका कैश स्टॉक है और आपका कैश बैलेंस क्या है। ये सारी डिटेल्स आपको थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च की यहाँ पर एंटर करनी है। तो मेरे केस में तो मैं प्रॉपर बैलेंस शीट के थ्रू जाने वाला हूँ यहाँ पर, तो मैं आपको प्रॉपर बैलेंस शीट फाइल करना सिखा देता हूँ कि प्रॉपर बैलेंस शीट आप किस तरह से फीड करेंगे। यहाँ पर आपकी जो है पहला आएगा source of fund. Source of fund में जो डिटेल्स आएंगी उसमें कंप्लीट बैलेंस शीट आएगी। प्रोप्राइटर फंड कि आपकी जो प्रोप्राइटर कैपिटल है वो कितनी है। आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर जो है जो सबसे पहले जो ऊपर से आती है सोर्स ऑफ फंड के बारे में बताया जाता है कि प्रोप्राइटर की कैपिटल कितनी है, उसके रिजर्व सरप्लस कितने कितने हैं, वो कितने रिजर्व एंड सरप्लस जो है वो होल्ड करते हैं, revaluation reserve, capital reserve, statutory reserve, कोई अदर रिजर्व है जो आपके प्रॉफिट्स आ रहे हैं, वो सारी चीज़ आपको यहाँ पर एंटर करनी है। तो इसमें तो ज़्यादा कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। हम यहाँ पर एज्यूम कर लेते हैं, बाकी फील्ड्स में आप जीरो कर दीजिए। ये लोन्स आता है कि आपने लोन्स अगर लिए हैं तो आपको सिक्योर्ड लोन यहाँ पर एंटर करने हैं पार्ट ए में।
फॉरेन करेंसी में लिए हैं तो वो यहाँ पर आपको एंटर करने हैं। बैंक से लिया है रुपी लोन या अदर किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से या किसी भी एंटिटी से लिया है तो यहाँ पर एंटर करना है। अनसिक्योर्ड लोन के लिए नीचे क्राइटेरिया दिया है। बेसिकली सिंपली आपको जो है अपनी जो बैलेंस शीट है, जो आपने बैलेंस शीट बनाई है, उसको यहाँ पर फीड करना है। तो बैलेंस शीट आप पहले एक्सेल में बना लीजिए, एक्सेल में आप ड्रॉ कर लीजिए, उसमें एसेट और लाइबिलिटी दोनों साइड की इक्वल होती है। और यहाँ पर जो वैल्यूज आपको एंटर करनी है, अब यहाँ पर हमने प्रोवाइडर फंड के केस में देखा है कि ये एक बिजनेसमैन है जो कि अपने नॉर्मल रिटेल बिजनेस से या होलसेल बिजनेस से यहाँ पर कैपिटल एंटर करते हैं। अगर यहाँ पर फॉर एग्जांपल आप ले लेते हैं कि आपकी जो है स्टॉक मार्केट से ट्रेडिंग की इनकम आती है, तो ट्रेडिंग में आपकी कैपिटल क्या होगी? जो कैपिटल है वो आपको खुद से कैलकुलेट करनी होगी। कैपिटल जो है वो कैसे निकल के आएगी आपकी? सबसे पहले आप जो है इसके लिए सबसे पहले आप एसेट्स चेक कीजिए अपनी, जो कैपिटल होगी प्रोप्राइटर कैपिटल में कि आपके पास जो फंड्स अवेलेबल है लाइबिलिटीज को लेस करने के बाद टोटल एसेट्स में से जो लाइबिलिटी अगर आप लेस कर देंगे तो जो प्रोप्राइटर फंड कैपिटल बचेगा तो आप इसको यहाँ पर बैलेंस फिगर भी ले सकते हैं अगर आपके पास बाकी सारी चीज़ें हैं। तो हम बाकी चीज़ें पहले देख लेते हैं। सबसे पहले लोन देख लेते हैं कि आपने जो है आप ट्रेडिंग करते हैं तो आपने कहा कि कोई लोन लिया है तो वो लोन की फिगर्स आप यहाँ पर एंटर कर देंगे, तो लोन की फिगर्स तो आपकी यहाँ पर आ जाएंगी। फिर उसके बाद जो है अब चलेंगे एसेट साइड्स, क्योंकि उसे सोर्स ऑफ फंड्स के थ्रू हम यहाँ पर एंटर करेंगे लाइबिलिटीज, और लाइबिलिटीज तो हमने यहाँ पर एंटर कर दी। अब इस सोर्स ऑफ फंड में से टोटल एसेट्स में से और लाइबिलिटीज को माइनस करके वो सोर्स ऑफ फंड आ जाएगा आपका। बाकी ये वाली फिगर जो है आपकी बैलेंसिंग भी रह सकती है। सोर्स ऑफ फंड हमने एंटर कर लिया, पूरी लाइबिलिटीज हमारी आ गई। अब हम बात करेंगे एप्लीकेशन ऑफ फंड्स की, क्योंकि मैंने आप जैसा आपको बताया कि आपके पास जो कैपिटल है ओपनिंग कैपिटल आपके पास होगी, फिर उसके बाद आपने इस साल में जो भी प्रॉफिट्स अर्न किए हैं उसके प्रॉफिट्स को आपको ऐड करना है, जो ड्राइंग्स आपको लेस करनी है, और जो आपकी नेट फिगर्स आएगी वो आपकी प्रोप्राइटर कैपिटल होगी। बट इसका एक दूसरा तरीका है कि आपके पास कैपिटल नहीं है, आपको ये नहीं समझ में आ रहा है कि आपके पास कैपिटल कितनी सेव हुई है, तो आप क्या करेंगे, जो आपके एप्लीकेशन ऑफ फंड है उसके थ्रू आप चेक कर सकते हैं। दोनों चीज़ें सेम होंगी और ये आपकी बैलेंस फिगर भी आ जाएगी, कैपिटल प्रोप्राइटर कैपिटल। अगर आपको प्रोप्राइटर कैपिटल पता है, प्रोप्राइटर कैपिटल भी आपके पास है और बाकी सारी डिटेल्स, लोन्स की डिटेल्स भी पास है और आपके पास एसेट्स की डिटेल्स भी है, टोटल लायबिलिटी की डिटेल्स भी है, तो भी आपको सारी चीज़ें कंफर्म हो जाएगी। और आपकी जो बैलेंस शीट है वो भी आप यहीं के यहीं आप रेडी कर सकते हैं कि आप इसमें फिगर डालिए, फिगर डालने के बाद जो भी बैलेंसिंग फिगर्स आएगी दोनों साइड में से उसको बैलेंस करने के बाद कि आप जो है दोनों साइड में बैलेंसिंग रख रहे हैं कि आपके पास टोटल कैपिटल इतनी है, फिर उसके बाद लोन्स इतने हैं, टोटल लायबिलिटीज इतनी है आपकी, और उसके अगेंस्ट में आपके पास ये एसेट्स हैं, फिक्स एसेट्स ये हैं, इन्वेस्टमेंट्स ये हैं और करंट एसेट्स ये हैं। दोनों साइड्स बराबर होंगी तभी आपकी जो है बैलेंस शीट कंप्लीट होगी। अगर आपने इसमें दोनों साइड में से एक भी रुपए का डिफरेंस रखा तो फिर आपकी ये जो है बैलेंस शीट ही रॉन्ग हो जाएगी। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा पहले आप एक्सेल में बनाएं, फिर यहाँ से फीड करें डाटा को।
मैं आपको एग्जांपल भी दे देता हूँ कि किस तरह से आपको बैलेंस शीट ड्रॉ करनी है। तो देखिए यहाँ पर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ एक फॉर्मेट। अगर आप एक नॉर्मल बिजनेस एसएससी है उसके लिए आप बैलेंस शीट तैयार करना चाहते हैं तो भी आप इस फॉर्मेट को ले सकते हैं, या फिर आप एक ट्रेडर्स हैं जो कि आप ट्रेडिंग एक्टिविटी के थ्रू आप जो है बिजनेस इनकम अर्न करते हैं स्पेकुलेशन बिजनेस में, फ्यूचर एंड ऑप्शंस के केस में नॉन स्पेकुलेशन में करते हैं, तो वो दोनों चीज़ें यहाँ पर कवर्ड है और आप अपनी बैलेंस शीट इस तरह से भी बना सकते हैं। कोई स्पेसिफाइड क्राइटेरिया नहीं है कि आपको किसी फॉर्मेट में बनाया, बनाना है कि स्पेसिफाइड में, तो आप बेसिकली इस तरह से बना सकते हैं। आप एक तरफ से लाइबिलिटीज और एक तरफ एसेट्स, ये आपके जो है वो सोर्स ऑफ फंड आ गए दोनों चीज़ें, और जो आपकी लाइबिलिटीज होती हैं ये टोटल एसेट्स में से लाइबिलिटीज माइनस करके एप्लीकेशन फंड, जैसे कि यहाँ पर इन्होंने दिखाया है। आप इस फॉर्मेट में भी बना सकते हैं, कोई इसमें ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट नहीं है। एप्लीकेशन फंड में सेम यही चीज़ें आपको मिलेगी। आप किसी भी तरह की बैलेंस शीट इसमें सब चीज़ें कवर्ड है। सबसे पहले आप कैपिटल लिख लीजिए। कैपिटल अकाउंट में जो है आप इनके शेड्यूल बनाना चाहें तो शेड्यूल्स भी बना सकते हैं। शेड्यूल किस तरह से, जैसे हमने लिखा है ओपनिंग बैलेंस, किस साल का प्रॉफिट, ड्राइंग्स, क्लोजिंग बैलेंस। तो ये आगे अपने लोन लिए अलग अलग, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि आपने कितना कितना लोन लिया है। जो लोन्स हैं अनसिक्योर्ड वाले अलग, सिक्योर्ड वाले अलग। उसके अलावा जो आपको क्रेडिटर्स हैं कि किसको कितने पैसे देने हैं, कोई प्रोविजंस हैं जो आपने बनाए हैं वो यहाँ पर आप दे सकते हैं। Advance from customers, suppliers, debtors, ये आपको कितना कितना अमाउंट किस किस एसेट से लेना है, इस तरह से भी आप अलग अलग वैल्यूज में लिखकर और यहाँ पर भी उनके टोटल जो है वो यहाँ पर लिख सकते हैं, या डायरेक्ट भी आप इसको बना सकते हैं, क्योंकि हमें कहीं पे अपलोड तो करना नहीं है, हमें इसको बनाते हुए अपनी फिगर्स को आईटीआर में फीड करना है। तो फिक्स एसेट्स में जो ग्रोस ब्लॉक है वो आपको इस तरह से बनाना है। पहले चार्ट आप बना लीजिए डेप्रिसिएशन का कि आपकी एसेट्स हैं टोटल, उनके ग्रुप वाइज आप इस तरह से नोट कर लीजिए। फिर उसमें जो है जो भी आपकी डब्ल्यू डी वी जो है स्टार्टिंग की वो आप यहाँ पर लिखेंगे, एडिशन डिलीशन लिखेंगे 180 डेज से पहले और 180 डेज के बाद, क्योंकि यहाँ पर आपको 100% डेप्रिसिएशन जो भी रेट होते हैं उसके हिसाब से मिलता है और यहाँ पर आपको आधा मिलता है। 180 डेज के बाद अगर आप लेते हैं तो उसमें आपको हाफ डेप्रिसिएशन अलाउड होता है। तो यहाँ पर अगर कोई आपने अगर सेल आउट किया है कोई एसेट्स तो आपको डिलीट करनी है यहाँ से। फिर आप जो है नेट डेप्रिसिएशन आपका आ जाएगा, डेप्रिसिएशन के अमाउंट से लेस करते हुए आपको डब्ल्यू डी वी यहाँ लिखना है। ग्रोस ब्लॉक में आप ये वाली वैल्यू लिखेंगे कि incometax में ग्रोस ब्लॉक जो है वो ये वाला वैल्यूज होती है और उसके बाद डेप्रिसिएशन करके नेट ब्लॉक आता है आपका, ये वाली वैल्यू इस तरह से आप यहाँ पर लिखेंगे। कई जगह ऐसा भी होता है कि कुछ लोग इसमें क्या प्रैक्टिस फॉलो करते हैं कि वैल्यूज को डब्ल्यू डी वी लेकर चलते हैं और कुछ उसको फिक्स लेके चलते हैं कि ग्रोस ब्लॉक आप लिखेंगे, टोटल डेप्रिसिएशन जितना आपके आता जा रहा है वो आप वैल्यू वाइज यहाँ से एंटर करते जा रहे हैं। लेस मेन होता है डब्ल्यू डी वी की जो आपका नेट ब्लॉक है वो यहाँ पर आ जाए नेट वैल्यू के साथ। तो आप जिस तरह से डालना चाहें उस तरह से आप डाल सकते हैं।
वैल्यूज ये वाली काउंट होती है, ये वाली एज आप शो करेंगे, आप हंड्रेड में से ट्वेंटी रुपीज़ लेस करेंगे एट्टी आया, तो उस तरह से अगर आपने यहाँ पर लिखना है आपको ग्रोस ब्लॉक, जो एसेट्स का जो ग्रोस ब्लॉक है वो वैल्यू यहाँ पर लिखनी है और डेप्रिसिएशन ले, लेके नेट डब्ल्यू डी आपकी मैच होनी चाहिए। भाई कैपिटल डब्ल्यू I P है वो आपको यहाँ पर एंटर करनी है। इन्वेस्टमेंट्स तो आप जो भी आपके अगर इन्वेस्टमेंट्स हैं किसी भी तरह की तो वो आपको यहाँ पर एंटर करते जाना है। लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म दो तरह दो तरह के अलग अलग इन्वेस्टमेंट्स हैं, उसके लिए आप एक बार चेक कर लीजिए कि आपके पास किस तरह की आपने इन्वेस्टमेंट्स रखी हुई हैं। Share, equity shares, preference shares, debentures आपके शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट्स में आते हैं। बाकी लॉन्ग टर्म में गवर्नमेंट की जो आती हैं वो वाली चीज़ें आती हैं। कोई अदर इन्वेस्टमेंट है वो भी आपको यहीं पर एंटर करनी है। फिर करंट एसेट्स में जो है वो आते हैं आपके स्टॉक्स, स्टॉक्स के अलग अलग पार्ट आ गए, इसको आपको बाइफर्केट करके डालना है। अगर आपके पास बाइफर्केशन अवेलेबल नहीं है तो आप देख लीजिए आपके पास कौन सी वैल्यू अवेलेबल है, तो आप वो वाली वैल्यू यहाँ पर दिखा सकते हैं। सन्ड्री डेटर्स, इसका टोटल यहाँ पर आता है तो टोटल आपको एंटर करना है। जैसे मैंने इसमें दिखाया था आपको एक्सेल शीट में कि आपको जो है टोटल्स किससे कितने पैसे लेने हैं, वो वैल्यूज ये वाली वैल्यूज यहाँ पर जानी है। टोटल एडवांस सप्लायर्स का नीचे आएगा, नॉन करंट ये फिक्स एसेट्स का नेट ब्लॉक यहाँ पर आता है। इन्वेंट्री के पार्ट वाइज आपको दिखानी है डिटेल्स। फिर उसी में ही आपको जो है अलग कैश कितना आपके पास अवेलेबल है, बैंक कितना अवेलेबल है, कोई अदर करंट एसेट्स है वो आपको यहाँ देनी है। जो एडवांस फ्रॉम सप्लायर्स है, लोन्स एंड एडवांसेस है, एफ डी आर डीज, डिपॉजिट्स या फिर कोई आपका जो है रिफंड आना है, वो सारी वैल्यू आपको यहाँ पर दिखानी है। फिर उसके बाद जो है नेट यहीं पर करंट लाइबिलिटीज़ की बात कर लेते हैं। जो करंट लाइबिलिटीज़ है, सरेंडर क्रेडिटर्स हैं, जैसे आप बैलेंस शीट में भी देख पा रहे होंगे। या आप जो है किसी भी तरह का आपका बिजनेस है आप खुद से भी ड्रॉ कर सकते हैं। सिंपल आपको फिगर लिखनी है, आपके पास सारी फिगर्स अवेलेबल होंगी, आप ध्यान से देखेंगे तो आपको इसमें कोई भी फिगर्स ऐसी नहीं मिलेगी। अगर आपको कहीं पे बैलेंसिंग दिखानी है कि आपको समझ नहीं आएगी आपके दोनों वैल्यूज मैच नहीं हो रहे, तो आप चेक कर लीजिए कि आपके पास कैश में वो फिगर्स आएंगी या फिर प्रोप्राइटर कैपिटल में किस तरह से आप उसको मैनेज करना चाहते हैं। बाकी सारी फिगर्स फी जो भी डिटेल्स हैं वो आपकी सारी एक्चुअल्स होंगी। आप ड्राइंग्स में थोड़ा सा कम कर सकते हैं कि आपने जो ड्राइंग की है वो थोड़ा बहुत प्लस माइनस जा सकती है, कैश में थोड़ा सा आप मेंटेन कर सकते हैं। बाकी सारी चीज़ें सभी एक्चुअल होंगी, इसमें आप कोई भी चीज़ें ऐसी नहीं होगी आप उसमें थोड़ा सा भी कोई बाइफर्केट कर दें या कोई भी उसमें वैल्यूज़ को आप रॉन्ग दिखा दें, क्योंकि सबके प्रूफ्स आपके पास होने अवेलेबल हैं। ध्यान रखिए सारी चीज़ें आपको प्रूफ करनी होती है। अगर आपका केस लगता है या कहीं पे डिमांड आती है तो ये सारी चीज़ें आपको देनी होगी कि आपने बैलेंस शीट में जो फिगरें यहाँ पर सबमिट किए हैं वो किस बेसिस पर आपने किए हैं। क्रेडिटर्स के लिए कंफर्मेशन, क्रेडिटर के लिए कंफर्मेशन, एडवांस के लिए कंफर्मेशन, लोन्स के लिए कंफर्मेशन, बैलेंस जो है वो बैंक से आपको सर्टिफिकेट लाने होंगे। तो बेसिकली आप कैश में थोड़ा सा मार्जिन रख सकते हैं या फिर जो आपकी कैपिटल के अंदर जो ड्राइंग वाली फिगर है उसमें आप मार्जिन रख सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
तो इसमें हमारा फील्ड था, ये भी फील्ड हमारा डिस्कस हो गया। incometax के प्रोविजंस आ गए। सबसे पहले हाँ करंट लाइबिलिटी में सिंडिकेटेड टोटल फिगर आनी है। लाइबिलिटी कोई भी लीज एसेट्स के रिगार्डिंग है, इंटरेस्ट जो एक्रू हुआ है अभी लोन के रिगार्डिंग जो आपकी लाइबिलिटीज है आपने पे नहीं किया है। और incometax के प्रोविजंस हो गए, लीव इनकैशमेंट्स वाले आ गए, अदर प्रोविजंस को आपने अगर प्रोविजन बनाया किसी भी लाइबिलिटी के रिगार्डिंग तो वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। मिसलेनियस में कुछ एडजस्टमेंट अगर आपको करनी है वो डेफर्ड टैक्स एसेट्स लाइबिलिटी के प्रोविजन अलग होते हैं, एसेट की साइड में भी और लाइबिलिटी की साइड में भी अगर है तो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। और यहाँ पर जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस का अगर कोई भी नेगेटिव बैलेंस आ रहा है वो यहाँ पर आपको एंटर करना है, पॉजिटिव आपका जो है ऊपर की साइड में जाएगा। तो ये हमारी करंट वैल्यूज आ गई एप्लीकेशन ऑफ फंड्स की, इसमें सारी वैल्यूज आप एंटर कर लेंगे। मैंने जो फिगर्स लिया है वो उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर सेट कर लेता हूँ कि मेरी जो फिगर्स है वो किस तरह से हैं। जो मेरे पास दो लाख रुपए का जो मैंने दिखाया है कि लोन हो गया और कैपिटल दिखाई है, वो मैं यहाँ पर एज्यूम कर लेता हूँ कि मेरे पास इस, इस वैल्यू में ये सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। तो हमारी ये बैलेंस शीट तो हो गई कंफर्म, हमने बैलेंस शीट की जो फिगर्स हैं वो यहाँ पर सबमिट कर दी। अब आता है नेक्स्ट कि अगर आपकी रिटेल एक्टिविटी है, आप जो है ट्रेडर्स हैं, तो आपको trading and P and L fill करना है। आप अगर मैन्युफैक्चरिंग भी करते हैं तो आपको फिर मैन्युफैक्चरिंग के अंदर मैन्युफैक्चरिंग की डिटेल्स भी यहाँ पर एंटर करनी होती है। तो मैं दोनों चीज़ एक बार डिस्कस कर लेता हूँ। बैलेंस शीट में हम बनाते हैं इस तरह से, बैलेंस शीट में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट मैं ये भी शेयर कर देता हूँ आपके साथ किस तरह से इसमें आप बना सकते हैं। कुछ मॉडिफिकेशन या एडिशन डिलीशन करना है तो आप अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। ये हमारा जो है वो trading account, P and L account दोनों कॉम्बिनेशन एक साथ है। इसमें आपको ओपनिंग स्टॉक रखना है, इसके अलग अलग पार्ट होते हैं, वही जिस तरह से होता है उसमें अगर आप मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी है तो रॉ मेटल का आपको अलग करके दिखाना होगा, फिनिश गुड्स का अलग और सेमी फिनिश का अलग करके दिखाना होगा। ये बेसिकली जो बैलेंस शीट का प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, ये ट्रेडिंग के जो ट्रेडिंग करते हैं, जो बिजनेस पर्सन ट्रेडिंग में है उनके लिए नॉर्मल, जैसे कोई भी आप ट्रेडर्स हैं और आप किसी भी गुड्स का अगर आप ट्रेडिंग करते हैं वो उसके लिए है। अब यहाँ पर आता है कि अगर आप स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं तो उसके लिए बैलेंस शीट कैसे बनेगी, तो आपको यहाँ पर टोटल आपके जो टर्नओवर है वो लिखना है, क्योंकि आपका स्टॉक तो कुछ होता नहीं है। टोटल आपको टर्नओवर यहाँ पर मेंशन करनी है, उसके अगेंस्ट में जो आपके जो आपने परचेज किया है, मीन जो टर्नओवर का जो क्राइटेरिया था उसके हिसाब से टोटल टर्नओवर की जो वैल्यूज है उसमें से टोटल टर्नओवर यहाँ पर आपकी आएगी जो आपने सेल आउट किया है, मीन्स जो फ्यूचर ऑप्शन में भी जो टर्नओवर ली जाती है वो इस वाली साइड में आप लिखेंगे, और जो परचेज जिसको माना जाता है वो इस वाली वैल्यूज में आप एंटर करेंगे, नीचे खर्चे एंटर करेंगे।
क्योंकि जो आपने अगर ट्रेडिंग करने के लिए कोई भी एक्टिविटी जैसे रेंट हो गया, सैलरी हो गया, या आपके लिए इलेक्ट्रिसिटी का एक्सपेंस हो गया, वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। जो भी आपका नेट प्रॉफिट आया वो आप यहाँ पर दिखाएं और उसको फीड करेंगे उसी तरह से जैसे अभी हम फीड कर रहे हैं। स्पेकुलेशन का एक अलग आएगा, मैं भी दिखाता हूँ आपको। पर प्रॉफिट एंड लॉस बनाना बिल्कुल आसान है, उसके लिए कोई टफ चीज़ें नहीं है। मीन्स आपको बेसिकली इनकमिंग यहाँ पर दिखानी है, आउटगोइंग यहाँ पर दिखानी है। और ये आप इसको भी ये भी कह सकते हैं कि जो रिसीट वैल्यूज है वो यहाँ पर, और जो पेमेंट वैल्यूज है वो यहाँ पर, और जो नेट प्रॉफिट है वो आपको सारे खर्चे घटाते हुए यहाँ पर लिखना है। इस तरह से आप जो है दिखाएंगे। बिल्कुल सिंपल है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। इसके भी शेड्यूल्स होते हैं, अगर आप शेड्यूल बनाना चाहें तो इस तरह से आप बना सकते हैं टोटल। चलिए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में एक बार देख लेते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में क्या क्या वैल्यूज है। सबसे पहले मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट है, जैसे मैंने बताया उसमें डायरेक्ट एक्सपेंस आएंगे, ओपनिंग क्लोजिंग आएगा, ओपनिंग स्टॉक की वैल्यू यहाँ देनी है आपको, जो परचेज किया है आपने वो यहाँ पर एंटर करना है, डायरेक्ट एक्सपेंस उसके रिगार्डिंग, फैक्ट्री ओवरहेड्स, सारे फील्ड्स लिखे हुए हैं जो भी आपका रिलेटेड एक्सपेंस है। इसी तरह से आप बैलेंस शीट में पहले बना लीजिए और फिर खर्चों को अलग लिखते हुए वो सारे खर्चे यहाँ पर आप फीड कर दीजिए वन बाई वन। देखिए यहाँ पर फैक्ट्री से रिलेटेड जो भी खर्चे हैं, रेंट, पावर, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस, वो यहाँ पर देना है। डायरेक्ट एक्सपेंस की यहाँ पर बात की जा रही है। अगर आपकी वैल्यू जीरो है या आप मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी नहीं करते हैं तो इस वाले शेड्यूल को आप छोड़ सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि सारे शेड्यूल आपको भरने ज़रूरी है। आपको बता देता हूँ सभी वैल्यूज़ यहाँ पर फीड करनी ज़रूरी नहीं होती हैं, जो आपके ऊपर एप्लीकेबल है केवल आप वही फीड करें। यहाँ पर ट्रेडिंग में तो आपको ट्रेडिंग का अगर आप बिजनेसमैन है तो फिर आपको करना ही होगा, लेकिन अगर आप प्रोफेशनल हैं और आपकी रिसीट्स आती हैं तो फिर आपको भरने की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। ये जो आईटीआर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ इससे आपको काफ़ी बेनिफिट्स होंगे कि आप अगर एज अकाउंटेंट हैं या आप एज ए स्मॉलर बिजनेसमैन है तो आप अपने रिटर्न को खुद से फाइल करें, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। एड डिटेल्स करेंगे, यहाँ पर रेवेन्यू आपको देना है कि गुड्स आपकी कितनी है, सर्विस से कितनी है, एडिट करते हुए वैल्यूज आप दे देंगे यहाँ पर, ये आपको देना ही है, ये वैल्यूज आएंगी आपकी। अगर आप प्रोफेशनल है तो सर्विस होंगी, गुड्स है, अगर दोनों है तो दोनों में वैल्यू डाल दीजिए। अगर कोई अदर रेवेन्यू है तो उसमें भी आप जो है ऐड करते हुए आप जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। इसके अलावा जो है opening stock, closing stock, purchase traders के लिए सेम वैल्यूज है क्योंकि फिनिश गुड्स का ही होगा और मैन्युफैक्चरिंग के लिए जो है रॉ मटेरियल भी होगा, सेमी फिनिश्ड गुड्स भी होगा, दोनों में डिफरेंस है। तो यहाँ पर आपको एंटर करना है सिंपली डायरेक्ट एक्सपेंस, जो भी इससे रिलेटेड जो भी आपके डायरेक्ट एक्सपेंसेस है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है list wise. Carriage, freight, fuel, power, वो सारी चीज़ें यहाँ पर आ जाएंगी। ड्यूटीज एंड टैक्सेस के लिए जो भी टैक्सेस ड्यूटीज आपने पेड की हैं वो सारी वैल्यूज आपको यहाँ पर एंटर करनी है। वन बाई वन सबके हेड्स दिए गए हैं अलग अलग, बस आपको वैल्यू डालते जाना है, सेव करते जाना है। इसी तरह से पहले आप एक्सेल में बना लीजिए, एक्सेल से डायरेक्ट फीड कर लीजिए वैल्यू को। अगर आपके पास कोई चीज़ अप्लाइड नहीं होती आप उसको ब्लैंक छोड़ दीजिए। जीरो लिखना यहाँ पर मैंडेटरी नहीं है।
नेक्स्ट है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। अब ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हम किस तरह से फीड करें, क्योंकि हमारे जो है वैल्यूज आ गई ऑटोमेटिकली। मैंने वन लाख रुपीज़ का एग्जांपल लिया है, अभी क्रेडिट तो आ गया, अब यहाँ पर डेबिट्स है कि डेबिट्स में आप जो है क्या क्या खर्चे आप दिखाने वाले हैं, तो यहाँ पर ऐड डिटेल्स में आपको क्लिक करना है, सारी वैल्यूज आपके सामने आ जाएगी। Freight, power and fuel, rent, consumption of stores, repair building and salary, wages, जैसे पहले आते थे सेम वैसे शेड्यूल्स दिए गए हैं, बस थोड़ा क्राइटेरिया चेंज कर दिया गया इनका। रेंट, बोनस, सैलरी का पूरा शेड्यूल आ गया। कोई आपने नॉन रेजिडेंट को कोई पेमेंट तो नहीं करी है, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर वैल्यूज आ जाएगी। और सारी वैल्यू जीरो करने की भी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है सच। सारे एक्सपेंसेस आ गए हैं, रॉयल्टी का आ गया, प्रोफेशनल फीस का आ गया, तो आप इसको ऐड कर दीजिए इसमें कि आपने विद इन इंडिया किया है, विदाउट मतलब इंडिया से बाहर किया है, तो वो सारी वैल्यूज आप जो है एक एक करके सारे फील्ड्स दिए गए हैं, आप ये वाले कॉपी कर लीजिए और एक्सेल में पहले बना लीजिए आपके पास कौन कौन से एक्सपेंसेस हैं। ये आपकी बैलेंस शीट तैयार हो गई। फिर प्रॉफिट एंड लॉस भी इसी तरह से तैयार हो जाएगा। अगर आपने अपने बिजनेस के लिए ऑडिट कराया तो ऑडिट की फीस का अलग ऑप्शन आता है, 45 नंबर इसमें आपको देना है। बाकी सारे खर्चे जनरल है, travelling, conveyance, club expense, scholarship, gift, donation, सारी ये ध्यान रखिएगा। डोनेशन के लिए आपको अलग से शेड्यूल फीड करना होगा। यहाँ पर जो डोनेशन आपको दे रहे हैं बिजनेस के लिए, बिजनेस के लिए जो डोनेशन है वो फिर आपको एड बैक करना होगा और दोबारा से आपको उसकी डिटेल्स भरते हुए अलग से क्लेम करना होगा उसको। अदर एक्सपेंसेस यहाँ पर आएंगे आपके, कोई एक्सपेंसेस ऐसे हैं जो आपने ऊपर नहीं लिखे हैं, ऊपर आपको दिख नहीं रहे हैं, जैसे लाइसेंस फीस, उसका कोई ऑप्शन नहीं है यहाँ पे, तो आप अपनी मर्जी से यहाँ पर ऐड करते हुए उसको लिख लीजिए और फिर वैल्यू डाल दीजिए। बैड डेट्स, पैन नंबर है या आधार नंबर है और उसका अमाउंट कितना है, ऐसे आपको एक से ज़्यादा वैल्यू तो आप ऐड करते चले जाइए, सारी वैल्यू ऐड हो जाएंगी जो आपको एक्सपेंस के रूप में यहाँ पर अलाउड करने हैं। तो इसमें कोई ज़्यादा टफ एंड वाली बात नहीं है, ये काफ़ी इजी है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप खुद से भी फीड कर सकते हैं इसको।
टैक्स के लिए जो प्रोविजन है वो आपने बनाया, करंट टैक्स, डेफर्ड टैक्स, वो सारी वैल्यू आप यहाँ पर ले लेंगे। आपका अगर जो प्रीवियस ईयर का बैलेंस फॉरवर्ड है तो वो यहाँ पर आपको एंटर करना है। फिर अपोर्शनमेंट करते हुए कि आप जो वैल्यू ट्रांसफर करिए आपने रिजर्व सरप्लस के थ्रू, जो आपने प्रोप्राइटर कैपिटल में ऐड किया है, यहाँ पर जो वैल्यू जाएगी वो आपकी ये वाली वैल्यूज होनी चाहिए जो आपने एक्सेल में बनाया है, ये वाली वैल्यू नेट प्रॉफिट, ये वाला प्रोविजन लेस करते हुए incometax का प्रोविजन। प्रिजम्पटिव इनकम के लिए अलग से दिया गया है, ये हमने पहले से फॉलो नहीं किया कि हमने इसको नो कर दिया था क्योंकि हम इसके लिए फाइल नहीं कर रहे थे। और नो बुक्स ऑफ अकाउंट केस के मेंटेन के केस में प्रॉफिट एंड लॉस में जो फिगर्स है वो रिसीट पेमेंट के हिसाब से यहाँ पर आपको एंटर करनी होती है। इसका जो पॉइंट नंबर है, पॉइंट नंबर 64 में वैल्यूज आती है। और ये जो वैल्यूज है मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ कि आप स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग इनकम से अगर आप अर्निंग करते हैं या अर्निंग के साथ साथ मैं लॉस भी कवर कर लेता हूँ यहाँ पर, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि आपको प्रॉफिट के साथ साथ लॉस भी हो या किसी साल में लॉस होता है किसी में प्रॉफिट होता है, दोनों चीज़ों के केस में यहाँ पर आपको ये वाली प्रैक्टिस फॉलो नहीं करनी है। अगर आप ये वाली प्रैक्टिस फॉलो कर देंगे तो आपकी रिटर्न डिफेक्टिव होगी और आपके पास नोटिस आएगा। तो आपको यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आपको यहाँ पर एंटर वैल्यूज नहीं करनी है। ये स्पेकुलेटिव एक्टिविटी के लिए अलग से जो फील्ड दिया गया है, इसमें आप केवल स्पेकुलेशन बिजनेस से होने वाली टर्नओवर को और प्रॉफिट को दिखाकर नेट इनकम निकाल सकते हैं स्पेकुलेटिव एक्टिविटी से। पर आपकी जो इनकम होती है शेयर मार्केट से एज ए ट्रेडर, वो स्पेकुलेटिव भी होती है और नॉन स्पेकुलेटिव भी होती है। तो जो आपकी, अगर आपकी स्पेकुलेटिव भी है और नॉन स्पेकुलेटिव भी है, दोनों है, तो फिर आप उसके लिए proper books of account maintain करते हुए अपने प्रॉफिट एंड लॉस और अपनी जो बैलेंस शीट है उसको फाइल करें। अगर आप केवल यहीं पर फीड कर देंगे, नो बुक्स ऑफ अकाउंट के केस के में आप फाइल कर देते हैं तो आपकी इंफॉर्मेशन जो है वो अधूरी रह जाएगी और आपके पास इसका नोटिस आएगा कंफर्म। तो ये चीज़ें आप ना करें। ये इन्होंने फैसिलिटी दी है कि जो छोटे वाले डीलर्स होते हैं जिनके पास proper books of account maintain नहीं होती है, और आप देखेंगे एक्ट में जाके तो एक्ट में जो लिमिट है वो भी काफ़ी कम है, इतनी कम लिमिट है कि नेट प्रॉफिट आप उतना दिखाएंगे तो फिर आपकी कुछ आईटीआर ही नहीं होगी, फिर तो आप एक तरह से नील रिटर्न भर रहे हैं तो फिर ITR3 भरने का फायदा ही नहीं है, फिर तो आप कोई दूसरी रिटर्न भी फाइल कर सकते हैं, ITR1 है, 2 है, अदर इनकम ही आप दिखाना चाहते हैं तो उसके टर्नओवर की जो लिमिट है सेक्शन 44A की, मैं आपको हल्का सा डिस्कस कर देता हूँ। वैसे आप मेरे वीडियोस पे जाकर चेक भी कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो क्राइटेरिया है वो काफ़ी स्मॉल अमाउंट का है, 1,20,000 रुपये की आपकी नेट प्रॉफिट और जो आपकी टर्नओवर सेल्स रिसीट है वो 10 लाख रुपीज़, तो प्रीवियस 3 इयर्स में से किसी भी ईयर्स में हो जाती है। फिर उसके लिए अलग अलग प्रोविजंस है, सब सेक्शंस हैं। तो बेसिकली यही आता है कि अब 1,20,000 का प्रॉफिट है तो कितना कम प्रॉफिट यहाँ पर पहले से ऑलरेडी इन्होंने लिमिट में रखा है कि इससे वो अगर आपका जाता है तो फिर बुक्स ऑफ अकाउंट आपके ऊपर अप्लाइड हो जाते हैं।
और लॉस के केस में भी सेम है, पहले टर्नओवर तो देखते ही हैं, टर्नओवर की लिमिट या फिर नेट प्रॉफिट की लिमिट, दोनों में से कोई भी अगर आपकी एक्सीड कर जाती है तो आपको proper books of account maintain करने हैं। तो मैं आपको सजेस्ट यही करूंगा कि ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट ना करें, क्योंकि इस केस में जो है वो नोटिस होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं कि आपने proper books of account maintain नहीं करे हैं और आप रिटर्न फाइल कर रहे हैं ITR3, तो आपकी जो है रिटर्न ही डिफेक्टिव हो जाएगी, नोटिस भी आपके पास जरूर आएगा। तो आप ध्यान रखिएगा जब आप ITR3 use कर रहे हैं तो आप जितना हो सके अपने proper books of account maintain करते हुए ही फाइल करें। अदर इन्फॉर्मेशन है, ये, अ, वैल्यूज आते हैं जो भी आपकी अदर इन्फॉर्मेशन है, जो आपको मेथड ऑफ अकाउंटिंग कि आपने कौन सा मेथड फॉलो किया है, कोई चेंज तो नहीं किया है, और प्रॉफिट डिक्रीज इंक्रीज के रिगार्डिंग जो भी है वो प्रोविजंस है। बेसिकली ये जो यहाँ पर शेड्यूल दिया गया है ये, ये वर्क करता है, आपने proper books of account maintain किए हैं और उसके बाद आप जो है वो ऑडिट के लिए लायबल है सेक्शन 44 ए बी की, तब ये मैंडेटरी है, अदरवाइज फिर आपके लिए मैंडेटरी नहीं है, आप इसको छोड़ सकते हैं। तो हमने स्टार्टिंग में लिया था कि हम जो है आज इसको डिस्कस नहीं कर रहे हैं, टैक्स ऑडिट के साथ ITR3 कैसे भरें, तो इसी के लिए हम जो है इसको आप छोड़ भी सकते हैं, कोई इसी में ऐसी नहीं है कि जो है तो बस ये जो वैल्यूज है नॉर्मल वाली आप सेलेक्ट कर लीजिए कि आप कौन सा मेथड फॉलो कर रहे हैं, और इसके अलावा जो है कोई चेंज तो नहीं हुआ है। अगर आपका इसमें से दोनों में से कोई भी ऑप्शन है तो आप एडिट करके उसको फीड कर दीजिए, बाकी आप इसको ब्लैंक छोड़ देंगे तो भी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये टैक्स ऑडिट के केस में ज़्यादा मैंडेटरी है शेड्यूल। फिर इसके बाद आता है सैलरी का शेड्यूल, तो इसमें सैलरी का शेड्यूल भी देख लेते हैं, इसमें थोड़ा डिफरेंट टाइप से आता है, जैसे ITR2 में है सेम वैसे ही रहता है वैसे तो। तो ये सैलरी का शेड्यूल है, इसको अगर आपका, अ, आपको सेलेक्ट करके शेड्यूल में सबको कंफर्म करना पड़ेगा, ये चीज़ आप ध्यान रखिए। पहले क्या होता था, जो यूटिलिटी आती थी तो उसमें क्या था कि हम ऐसे ही छोड़ दिया करते थे, हमें कंफर्मेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती थी, पर आपकी कोई वैल्यू अगर नहीं भी आना तो भी आपको कंफर्म करना पड़ेगा कि मेरी वैल्यू जीरो है यहाँ पे, ये आप देख रहे होंगे। तो अगर आपकी सैलरी आती है तो आप सैलरी इसमें यहाँ से ऐड कर दीजिए, name of employer, PAN number mandatory नहीं है, एड्रेस आ गया। अच्छा, इसमें एक प्रॉब्लम आ रही थी कि अगर आप पेंशनर हैं तो आपको यहाँ पर क्या इंटर एड्रेस करना है। देखिए, आपको जो पेंशन आती है, आप या तो स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं या फिर आप सेंट्रल एम्प्लॉई हैं, या इसके अलावा आप जो है आर्मी में काम कर रही है, किसी भी तरह से अलग एंटिटी अगर कोई है सेंट्रल के अलावा स्टेट के अलावा भी किसी अदर तरीके से आप जो है पेंशन ले रहे हैं किसी अदर एक्ट में कवर होते हुए, या कोई ऐसा प्रोविजन है जो कि पार्लियामेंट से डायरेक्ट गवर्न होते हैं, वहां से आपको सैलरी आती है या पेंशन आती है, तो उसमें आप यहाँ पर एम्प्लॉयर का नाम क्या लिखें। तो देखिए, यहाँ पर एम्प्लॉयर का नाम लिखने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, जितनी आपको नॉलेज है कि आपको बेसिकली आपके अकाउंट में पैसे आते हैं पेंशन के, तो इतना तो आपको पता ही है कि आप कहीं पर जॉब करते थे तो वो पेंशन आ कहाँ से रही है, तो इतना तो आपको ये इन्फॉर्मेशन होगी। अगर फिर भी आपको इन्फॉर्मेशन नहीं पता होती है कि आपके अकाउंट में पेंशन कहाँ से आती है, तो सिंपल सिंपल है, आप जाइए बैंक में, जिस भी बैंक में पेंशन आती है, उस बैंक में जाके पता कर लीजिए कि सर मेरे अकाउंट में जो पैसे क्रेडिट हो रहे हैं कहाँ से क्रेडिट हुए हैं। वो बता देंगे कि आपको ये पैसे यहाँ से क्रेडिट होकर आ रहे हैं, उस एंटिटी का नाम क्या है। बस सिंपल है, आप उस एंटिटी का नाम लिख दीजिए। और एड्रेस का क्या होता है कि जहाँ से आपने लास्ट सैलरी ली है, जो भी एड्रेस है एम्प्लॉयर का, आपको लिख लीजिए, कोई प्रॉपर एड्रेस देने की रिक्वायरमेंट नहीं है। केवल आप सिंपल सिटी भी लिखकर लिख देंगे यहाँ पर, दिल्ली, मुंबई, जो भी आप, जो भी सिटीज है आपकी, उससे भी वर्क करेगा ये, पिन कोड करेक्ट होना चाहिए। और नेचर क्या है एम्प्लॉयर का, central government, state government, PSU, other undertaking, pensioners या अदर्स में जो भी है उधर लिख के कवर्ड हो जाएंगे आप। तो उसमें एंटर कर लीजिए, इसमें कोई ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट नहीं है कि आपको एग्जैक्ट नाम ही लिखना है। जहाँ से पैसे आते हैं उसका तो सबको पता ही रहता है कि बैलेंस कहाँ से आ रहा है, पर फिर भी आप देख लीजिए। सेक्शन 17 के अकॉर्डिंग यहाँ पर सैलरी का पूरा शेड्यूल दिया गया है आपको। बेसिक सैलरी यहाँ पर अपनी सैलरी के according one by one add करते जाना है। अपने जो फॉर्म 16 आपको मिलते हैं, जो एच आर ए है या अदर जो भी इंफॉर्मेशन है, बेसिक सैलरी है, वो यहाँ पर आपको एंटर करनी है। और जो परक्यूजिट्स आते हैं कोई अलग वो है, वो वैल्यू जैसे सेम जैसे I T R to में था ये वाली वैल्यूज, आप मेरे चैनल पर जाकर I T R to भरने का तरीका आप देखेंगे तो आपको मिल जाएगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम इसमें ये देख लेते हैं एक बार दोबारा से, ये सैलरी की इन्फॉर्मेशन है, हम इसको ऐसे ऐड कर लेते हैं कि हमारी जो है कोई भी सैलरी नहीं है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हमें कंफर्मेशन तो देनी ही देनी है। फिर भी हम कंफर्म कर लेते हैं हमारी कोई सैलरी की इनकम नहीं है यहाँ पर, क्योंकि बेसिकली हमारा जो आज का टारगेट है वो है बिजनेस इनकम को कवर करने का। शेड्यूल बीपी, इसमें कंप्यूटेशन आएगी आपकी, जब आपने सारे वैल्यूज आपने फीड कर दी होंगी उसके बाद आपकी जो है प्रॉपर यहाँ पर कंप्यूटेशन आ जाएगी। इसमें आपको चेक करना है कि जो वैल्यूज यहाँ पर आई है वो करेक्ट है या नहीं है। अगर आपका कोई प्रीवियस ईयर का लॉस आ रहा है तो वो यहाँ पर आपको एंटर करना है। ये देखिए यहाँ पर आ रहा है, किसी दूसरे ऐड का अगर कोई लॉस आता है, ये वैल्यूज, ये आपको एक अलग शेड्यूल है उसके वहाँ उसमें आपको ये वैल्यूज फीड करनी है और वो यहाँ पर आएंगी ऑटोमेटिकली। ये भी मैं आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ एंड टू एंड ही। एक चीज़ है इंपॉर्टेंट है, अगर आप जो है फिक्स एसेट्स पे डेप्रिसिएशन क्लेम कर रहे हैं, अगर आपकी वैल्यूज नील है फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर आप जो है वैल्यूज पे डेप्रिसिएशन क्लेम कर रहे हैं तो जो डेप्रिसिएशन चार्ट हमने बनाया था, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये डेप्रिसिएशन का चार्ट है। हमने यहाँ पर वैल्यू में तो फीड कर दिया, प्रॉफिट एंड लॉस में हमने दिखा दिया कि हमारा इतना डेप्रिसिएशन है। जब हम बैलेंस शीट में जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है उसको फीड कर रहे थे, टोटल यहाँ पर हमने टर्नओवर दी थी, फिर परचेज एक्सपेंस और ये सारी चीज़ें एक्सपेंस दिए थे, पर हमने डेप्रिसिएशन यहाँ पर एंटर कर लिया और हमारा नेट प्रॉफिट भी आ गया, वो मैच हो गया। पर जब तक आप ये शेड्यूल फिल नहीं करेंगे कौन से वाले? दो शेड्यूल है, मैं आपको बता देता हूँ, एक तो ये वाला और एक ये वाला। जब तक आप ये दोनों फीड नहीं करेंगे तब तक आपको अलाउड नहीं होगा डेप्रिसिएशन। तो आप ध्यान रखें कि आप इसको फीड करना ना भूलें। अगर आपको इसको फीड नहीं करते हैं, और आईटीआर तो वैसे भी सबमिट हो जाएगी, आईटीआर तो सबमिट होने का क्राइटेरिया है कि फिर बाद में आपके पास डिमांड आएगी, क्योंकि जो डेप्रिसिएशन है वो एड बैक होकर आपके ऊपर डिमांड आ जाएगी। तो ध्यान रखिएगा ये शेड्यूल भरने जरूरी है अगर आप डेप्रिसिएशन क्लेम कर रहे हैं। इसमें रेट के अकॉर्डिंग अलग अलग बनाए गए हैं, एसेट्स का अलग दिया है, प्लांट एंड मशीनरी का अलग दिया गया है। तो आपको वैल्यू यहाँ पर ऐड करनी है। ऐड पे क्लिक करेंगे, शेड्यूल आ जाएगा। सिंपल शेड्यूल है, उसके अंदर जैसे मैंने बताया है ब्लॉक ऑफ एसेट्स है, वैल्यू जी आपको यहाँ पर एंटर करनी है डब्ल्यू डी वी। ये रेट दिए गए हैं पंद्रह परसेंट वाले, तीस, चालीस, पैंतालीस वाले। और उसके बाद यहाँ पर सिंपली आपको जो है 180 डेज का जो भी एडिशन हुआ है 180 डेज से ज़्यादा और 180 डेज से कम, यहाँ पर आपका खुद ऑटोमेटिक जो डेप्रिसिएशन है वो भी कैलकुलेट क्या करके आएगा और डब्ल्यू डी भी आपके यहाँ पर ऑटोमेटिकली आएगी। तो ये भी चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ये शेड्यूल भरने जरूरी है। अगर वाइज अगर आप इसको फाइल नहीं करेंगे, जो मैंने चार्ट बनाया वो काफ़ी ईजी है, उसमें से आप देख के देख के डब्ल्यू डी भी हो गई, एडिशन हो गई, डिलीशन हो गई, रेट यहाँ पर दिए गए हैं, डेप्रिसिएशन ऑटोमेटिकली आएगा और जो डब्ल्यू डी भी आप मैच कर लीजिएगा कि आपके यहाँ से मैच होनी जरूरी है, बस ये रे कंप्लीट हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर आप, आप इसको कंफर्म करेंगे। कंफर्म सारी चीज़ें जरूरी है, कंफर्म तो करना ही पड़ेगा, बिना कंफर्म के आप नेक्स्ट स्टेप पर नहीं जा पाएंगे। तो ये बेसिकली हमारे जो है business income, business income whatever business income, किसी भी तरह से बिजनेस इनकम की अगर आपकी आ रही है तो उसके ऊपर किस तरह की डिटेल्स हमें फीड करनी है वो तो हमारी सब चीज़ें यहाँ पर कवर्ड हो गई। अब यहाँ पर आता है डेप्रिसिएशन का कि समरी आ जाएगी, एक तरह से आप चेक कर लीजिएगा प्लांट एंड मशीनरी के अगेंस्ट में क्या है, बिल्डिंग क्या है, वो सारी वैल्यू यहाँ पर आएगी। टोटल डेप्रिसिएशन कितना है आपका वो आप चेक करके कंफर्म कर लीजिए। कंफर्मेशन के लिए एडिटेबल फील्ड तो ऊपर ही थे वो जो एडिट करने वाले फील्ड से दिखा रहा है कि आपका जो चार्ट बनाया आपने उससे मैच हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ये डीम्ड Capital Gain के केस में आता है, जब आपने सेल करते हैं डेप्रिसिएबल एसेट्स की, तो ये हमारे ऊपर अप्लाइड नहीं है, हम ये कंफर्म कर लेते हैं। अगर आपके पास ये वैल्यूज ही नहीं है तो इसके प्रोविजन्स अलग हैं, तो आप इसको कंफर्म कर दे चलिए कि नेक्स्ट स्टेप में जाने के लिए। फिर आता है आपका डिटेल्स ऑफ कैपिटल एसेट्स। तो कैपिटल एसेट्स के लिए I T R to में जहाँ से मैंने बताया था वहाँ पे आप जाकर चेक कर लीजिए। और इसी में ही आपको जो अपने long term short term capital gain होते हैं वो चाहे आपके स्टॉक्स से हो, शेयर्स से हो, म्यूचुअल फंड से हो, डिबेंचर से हो, सारी चीज़ें आपको इन दोनों शेड्यूल्स के अंदर फीड करनी है। तो इसके लिए आपको मेरे चैनल पर जाकर वीडियो देखनी होगी I T R to किस तरह से फाइल करें, क्योंकि ये सेम शेड्यूल वहीं से दिया गया है कि आपकी कौन सी इनकम किस तरह से है, आपकी इनकम कवर्ड है या नहीं है, सारी वैल्यू आपको यहाँ से कंफर्म करनी है। और इसी तरह से दूसरा शेड्यूल है लॉन्ग टर्म Capital Gain के केस में सेक्शन एक सौ बारह ए जो लगता है उसके रिगार्डिंग।
तो वहाँ पर मैंने क्लियरली आपको बताया हुआ है, वो सारी चीज़ें आपको वहाँ से जाके कंफर्म होकर हो जाएगी। अदर सोर्स की इनकम, कोई एफडी का इंटरेस्ट है, डिविडेंड है, कोई स्पेशल इनकम है, तो वो आपको यहाँ पर एंटर करनी है। इस जो भी आपकी एफडी से आ रही है, सेविंग बैंक से कोई भी इंटरेस्ट आता है, तो वो सारी वैल्यूज आपको यहाँ पर देनी है। अगर वैल्यूज नहीं है आपके पास अवेलेबल तो आप इसको छोड़ दीजिए, ब्लैंक छोड़ दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आपके यहाँ पर अदर सोर्स में जो भी नॉर्मल टैक्स ऑफ रेट से इनकम टैक्सेबल होती है वो यहाँ पर एंटर करेंगे। स्पेशल रेट से अगर आपकी इनकम आती है वो आपको यहाँ पर एंटर करनी है। मीन्स अदर सोर्सेज जहाँ पर आपके चार हेड्स के अंदर इनकम नहीं आ रही है, वो फॉल नहीं करती है, तो आपको यहाँ पर एंटर करनी है उसको। सारी वैल्यूज आपके ऊपर अलग से दिखाया गया है, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। वैल्यू जीरो है तो आप इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं। अब यहाँ पर आता है लॉस का, कैरी फॉरवर्ड और ब्रॉट फॉरवर्ड। ये आप जो अगर आपका यहाँ पर लॉस हो रहा है तो लॉस के जो प्रोविजन है कि आप अपने लॉस को कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, क्या किस तरह से कैरी फॉरवर्ड करेंगे। अगर आपका करंट ईयर में ही एक हेड से लॉस हो रहा है और एक से दूसरे हेड ऑफ इनकम से प्रॉफिट हो रहा है तो वो किस तरह से सेट ऑफ होगा, वो यहाँ पर आपको करना है। सेक्शन एट्टी डी, तो शेड्यूल एट्टी डी में क्या है कि आपको जो मेडिकल क्लेम के जो एक्सपेंस मिलते हैं वो यहाँ पर आपको फीड करने होते हैं। अपने अपनी फैमिली मेम्बर के लिए जो आप क्लेम करने जाते हैं उसके लिए health insurance, preventive health checkups, वो सारी भी डिटेल्स आपको यहाँ पर एंटर करनी है। अगर आप इसमें से कुछ भी क्लेम नहीं कर रहे हैं तो आपको not claim for parents select करना है, आप कुछ भी क्लेम नहीं करना चाहते हैं और इसको कंफर्म करना है, क्योंकि बिना कंफर्म करे हुए आप शेड्यूल से आगे नहीं जा पाएंगे। ये सारी वैल्यूज आपको जो है आराम से मिल जाएगी। ये भी हम क्लेम नहीं कर रहे हैं, इसके लिए अलग प्रोविजन है कि आप यहाँ पर डिडक्शन क्लेम कर रहे हैं तो आप वन बाई वन सेलेक्ट करते जाइए और कंफर्म करते जाइए। चैप्टर सिक्स में जो आपको एटीसी की डिडक्शन मिलती है, जैसे आपकी L I C, medical policy, etcetera etcetera जो भी होती है, वो सारी डिटेल्स आप यहाँ पर एंटर करेंगे। टी के लिए मेडिकल अलग से दिया गया है, बाकी अलग एटीसी के जो होती है, T T T A, T T T B, जो भी अदर डिडक्शंस मिलती हैं चैप्टर सिक्स ए की, वो आपको यहाँ से मिल जाएगी। और स्पेशल रेट से आपकी जो इनकम टैक्सेबल होती है तो आपको यहाँ पर लेनी है। अब शेड्यूल है, शेड्यूल के अंदर आपको चेक करना है पार्ट बी टी है, ये कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम, कि आपकी सैलरी से कितनी इनकम आ रही है, हाउस प्रॉपर्टी से कितनी आ रही है, पीजीबीपी से कितनी आ रही है, प्रॉफिट फ्रॉम प्रॉफिट और गेन्स फ्रॉम बिजनेस और प्रोफेशन, Capital Gain से आपकी कितनी इनकम आ रही है, अदर सोर्सेज की क्या इनकम है, टोटल कितना आ रहा है और उसमें से कितना तो सेट ऑफ हुआ है या कितना कैरी फॉरवर्ड हो रहा है, ब्रॉड फॉरवर्ड हो रहा है। उसके अलावा जो है नेट इनकम जो कि आपकी स्पेशल रेट से टैक्सेबल है वो यहाँ पर वैल्यूज आएंगी। फिर उसके बाद जो है चैप्टर सिक्स से कि आपने कितने डिडक्शन क्लेम किया है वो वैल्यूज आएंगी। सेक्शन टेन डबल ए की कोई डिडक्शन लिया वो नेट टोटल इनकम आपकी यहाँ पर आ जाएगी।
फिर टोटल इनकम में रिडक्शन ऑटोमेटिकली एडजस्टमेंट हो गई, स्पेशल रेट से कौन से वाले इनकम से है, तो एग्रीकल्चर इनकम है वो आपको अलग से फीड करनी होगी, एग्जेम्प्ट इनकम का भी शेड्यूल है उसके अंदर आपने फीड करना है ये सारी चीज़ें। और यहाँ पर नेट आपकी जो इनकम आ जाएगी कि वो टैक्सेबल इनकम कितनी है आपकी। फिर नेक्स्ट सेम उसी तरह से टैक्स पेड का आएगा कि टैक्स जो है पेमेंट किस किस तरह से हुई है, एडवांस टैक्स कितना गया, टीडीएस क्या कटा हुआ है, अगर कोई भी टीडीएस कटा हुआ है, देखिए यहाँ पर टीडीएस की ऑटोमेटिक डिटेल्स आ रही है, इस पर आप क्लिक करके जो जो वैल्यूज है उनको आप एडिट भी कर सकते हैं, एडिट में या फिर डिलीट भी कर सकते हैं, कोई ऐसी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। ये वैल्यूज देखिए यहाँ पर आ रही हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप देख सकते हैं आराम से, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। वैल्यूज को आपको क्लिक करते हुए एडिट करते हुए कंफर्म जरूर करना होगा, क्योंकि यहाँ पर पूरी डिटेल्स नहीं आ रही है ट्वेंटी सिक्स एस से। तो एक एक वैल्यू को आप एडिट करें, देखिए यहाँ पर एडिट करें, फिर इसमें जाएं और यहाँ से आप जो है क्लेम करें। क्लेम के बाद जो है अब ये पूछेंगे कि आपकी जो वैल्यूज है वो किस कैटेगरी में आप जो है क्लेम कर रहे हैं, कौन से साल के लिए क्लेम कर रहे हैं, वो वैल्यूज आपको यहाँ पर मैनुअली एंटर करनी है। यहाँ पर वैल्यूज तो दिखा रहा है कि कितने अमाउंट है, टोटल कैसे आई है, वो सारी वैल्यूज यहाँ पर आपको एंटर करनी है अपने तरीके से, क्योंकि यहाँ पर जो डाटा है वो ट्वेंटी सिक्स से कंबाइंड नहीं आ रहा, अभी भी प्रॉब्लम्स है इसमें। इसके अलावा कोई टीसीएस है जो आपका कटा हुआ है या आपने एडवांस टैक्स असेसमेंट टैक्स कोई पे किया है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर चेक कर लेनी है कि आपने टोटल अब तक कितना टैक्स पे किया है इस साल के लिए, पर्टिकुलर इस फाइनेंशियल ईयर के लिए आपने कितना टैक्स पे किया हुआ है। और यहाँ पर आएगी आपकी नेट टैक्स लाइबिलिटी। इस वाले के अंदर आपकी टैक्स लाइबिलिटी आ जाएगी कि स्पेशल रेट से कितना टैक्स है, नॉर्मल रेट से कितना टैक्स है, उसके ऊपर सरचार्ज कितना है, टोटल पेबल कितना आ रहा है आपका, वो सारी वैल्यूज यहाँ पर आपके आएगी, ऑटोमेटिक आएगी ये सारी वैल्यूज। वैसे आप उसमें चेक कर सकते हैं क्योंकि एडिटेबल फील्ड आपके पीछे दिए गए हैं, जो भी पीछे हमने शेड्यूल्स फीड किए हैं उसमें जाके आप एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे आप एडिट नहीं कर सकते, यहाँ पर आप वैल्यू चेक कर सकते हैं। अब जैसे हमने जो डिटेल्स भरी है उस हिसाब से तो रिफंड आ रहा है, पर लेकिन जब आप वैल्यू फीड करेंगे उसके हिसाब से आपकी जो अमाउंट पेबल आएगी और पेबल होने के बाद रिफंड से एडजस्ट होगी, तो उससे फिर वैल्यू वेरीफाई होंगी कि आप जो है अगर आपकी वैल्यू कम आ रही है तो आपका रिफंड हो जाएगा, वैल्यू अगर आपकी ज़्यादा आ रही है तो फिर आपको चालान भरना है। चालान अलग से कैसे फाइल करना है, उसकी वैल्यूज कहाँ आएगी वो incometax में, उसके लिए मैंने अलग से वीडियोस दी हैं, वो आप जाकर एक बार चेक कर लीजिएगा। यहाँ से तीनों चीज़ एक बार कंफर्म करनी है कि प्रीवियस ईयर में आपके पास कोई अदर सोर्स तो नहीं है, उसके लिए आपको अलग से डाटा फीड करना होगा। नो करते हुए प्रीव्यू रिटर्न पे क्लिक करेंगे तो आपकी एक कंप्लीट रिटर्न आपके पास आ जाएगी इस तरह से, तो आप उसे देख भी पाएंगे, इसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। सारी वैल्यूज वन बाय वन।
ये देखिए नेक्स्ट नेक्स्ट करते रहिए, वैल्यूज आप देखते रहिए एक एक करके। और उसके बाद जो है प्लेस, प्लेस के बाद एंटर करना है, प्रोसीड फॉर वैलिडेशन। जो वैल्यू वैलिडेट करेंगे उसके बाद इसमें एरर्स आएंगी, क्या क्या एरर्स हैं वो सारी एरर्स आएंगी। जहाँ पे हमने कंफर्मेशन दी है उसमें भी अभी हमने डाटा पूरी तरह से फीड नहीं किया है। वैलिडेशन का मीन्स ये नहीं कि आपकी आईटीआर फाइल होगी। जब तक आप आईटीआर को आधार के थ्रू या फिर बैंक अकाउंट के थ्रू, ईबीसी के थ्रू वेरीफाइड नहीं करा देते और आपको एक्नॉलेजमेंट नंबर रिसीट नहीं हो जाता, तब तक आपकी आईटीआर फाइल नहीं होगी। आप कितनी बार भी इसमें एडिट कर सकते हैं। देखिए अभी यूटिलिटी में इतनी प्रॉब्लम्स आ रही है, इतनी हैंग होकर चल रही है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इसको JSON फाइल के थ्रू ही फाइल करें। और ONLINE FILING में अगर आप जाते हैं तो आपको टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा, वहाँ से भी डायरेक्ट लॉगिन करके आप ITR3 को ऑनलाइन फाइल कर सकते हैं। दोनों के सेम फील्ड्स है, सेम क्राइटेरिया है, सेम प्रीव्यू है। जो यूटिलिटी है उसको भी उसी तरह से बनाया गया है। तो दोस्तों ये हमारा कंप्लीट वीडियो था। आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह से अपडेट्स मिलती रहें। चैनल देखने के लिए थैंक यू सो मच।